हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही YouTube channel LGR study में। दोस्तों आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम social science के अति महत्वपूर्ण objective question को देखने वाले हैं, जो कि आपके क्लास 10th यानी कि मैट्रिक बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अगर आप भी क्लास 10th social science का एग्जाम देने जा रहे हैं तो आज के इस वीडियो में बताए गए सभी क्वेश्चन को एक बार जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि बहुत सारा क्वेश्चन यहाँ से डायरेक्ट आपको आपके बोर्ड एग्जाम में देखने को मिलेगा। और इस वीडियो को अंत तक देखने के बाद आपको social science का एक कंप्लीट जो है रिवीजन होगा। तो चलिए बिना टाइम गंवाए शुरू करते हैं और फास्टली देखेंगे ताकि कम से कम समय में हम लोग अधिक से अधिक क्वेश्चन को देख सकें और काफ़ी महत्वपूर्ण जो है सेशन होगा। तो जो लोग सेशन को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो आपका फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि 1905 में बंगाल का विभाजन किसने किया था? तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सी होगा, देखेंगे कर्जन ने। इसको लॉर्ड कर्जन के नाम से भी जानते हैं। बंगाल को विभाजित करने का काम इसने किया था। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके दो नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। दो नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि 10 घंटे का आंदोलन कहाँ चला? 10 घंटे का जो आंदोलन है वो कहाँ चला था? तो आप याद रखेंगे इंग्लैंड में चला था। ये 10 घंटे का आंदोलन जो है इंग्लैंड में चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर हम लोग जो है आपके तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। तीन नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर जो है आपसे पूछा जा रहा है कि सीधी लकीरों का अतीला, आपको बोला गया कि सीधी लकीरों का अतीला के रूप में किसका चित्रण किया गया है? तो तीन का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, रखेंगे बेरॉन हॉसमान यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखेंगे यहाँ पर आपके जो है चार नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि पश्चिमी ऊन किस जानवर के, सॉरी यहाँ पर आपको बोला गया कि पश्मीना, ठीक है, सॉरी पश्मीना है, पश्मीना ऊन जो है किस जानवर के रोए से बनाया जाता है? तो चार का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, देखेंगे भेड़ के रुआ से बनाया जाता है और सबसे महंगा होता है। पश्मीना साल के बारे में भी आप लोग जो है सुने होंगे, बहुत ही गर्म होता है, ठीक है। पांच नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि कांडला उत्तन, ठीक है, कांडला पतन किस राज्य में राज्य में बनाया गया है? कांडला पतन जो है किस राज्य में बनाया गया है? तो यहाँ पर आपका पांच का जो सही आंसर होगा वो सी होगा, देखेंगे गुजरात में बनाया गया है, आपका गुजरात सी ऑप्शन सही हो जाएगा। आगे बढ़िए और लास्ट तक जरूर देखिएगा, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आप लोग देख रहे हैं, बस ये समझना आपको। यहाँ पर छह नंबर क्वेश्चन है कि बिहार में रेलवे का एकमात्र मुख्यालय कहाँ है? तो छह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन हाजीपुर में बिहार में रेलवे का मुख्यालय है। और आपको पूर्व मध्य रेलवे का अगर मुख्यालय पूछ लिया जाए तो आप हाजीपुर ही बताएंगे। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन और बार बार पूछा जाता है। सात नंबर, भारत में दल बदल कानून किस वर्ष लागू हुआ? तो सात का सी ऑप्शन में आप याद रखेंगे 1985 में दल बदल कानून जो है लागू किया गया था। इसके तहत क्या है कि एक नेता दूसरे दल में जा सकते हैं, भाजपा को छोड़कर कांग्रेस में चला जाएगा, कांग्रेस को छोड़कर भाजपा में चला जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन, विश्व में सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है? तो आठ का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन भारत याद रखिएगा, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर जो आपके नौ नंबर क्वेश्चन को लास्ट में आप लोग जरूर बताइएगा कि इसमें से कितना क्वेश्चन आप लोगों को पहले से पता था। यहाँ पर देखेंगे आपके नौ नंबर क्वेश्चन, मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है।
मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। मुद्रा की यह परिभाषा किसने दी, यह परिभाषा किसके द्वारा जो है दिया गया था? तो नौ का सी ऑप्शन याद रखेंगे, हार्टले विदर्शन यहाँ पर आपका जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर जो है आपके दस नंबर क्वेश्चन को पूछा है कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना हुई। राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, तो दस का आपका डी ऑप्शन उन्नीस सौ बिरासी आप जो है याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि गार्डनर सिटी की अवधारणा किसने विकसित की? तो ग्यारह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, देखेंगे एवेंजर, यहाँ पर आप एवेंजर हावर्ड यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके बारह नंबर क्वेश्चन को फास्टली रिवीजन करते चलिए। पूछा जा रहा है कि गुटेनबर्ग का जन्म किस देश में हुआ था? तो बारह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, जर्मनी में। गुटेनबर्ग का जन्म कहाँ हुआ था? जर्मनी में हो जाएगा, B option is the right answer. आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर जो आपके तेरह नंबर क्वेश्चन को, तेरह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो तेरह का यहाँ पर जो आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो बी होगा, याद रखेंगे डब्ल्यू सी बनर्जी, ठीक है, डब्ल्यू सी बनर्जी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िए और देखिए चौदह नंबर क्वेश्चन को, चौदह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा कि दास कैपिटल की रचना किसने की? तो चौदह का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, लिखेंगे कार्ल मार्क्स जो है दास कैपिटल के रचनाकार है, दास कैपिटल बुक का नाम है, ये आप याद रख सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं आपके पंद्रह नंबर क्वेश्चन को। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है कि रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया था? तो यहाँ पर आपका सही आंसर जो है सी होगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि बिस्मार्क ने रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किया था। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गैरीबाल्डी पेशे से क्या था? तो सोलह का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा, नाविक था, यानी कि नाव चलाता था। क्या चलाता था? नाव, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखेंगे हम लोग जो है सत्रह नंबर क्वेश्चन, सत्रह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया क्वेश्चन है, ये आप याद रखेंगे। तो यहाँ पर आपका सत्रह का जो सही आंसर हो जाएगा वो आपका ए होगा, रखेंगे अठारह सौ इकसठ ईस्वी में रूस में दास कृषक कृषक जो प्रथा इसको अंत कर दिया गया। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे जो है अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, the history of the loss of the Vietnam किसने लिखा? ये बुक का नाम है the history of the loss of Vietnam. तो यहाँ पर अठारह का जो आपका सही आंसर होगा वो आपका बी होगा, देखेंगे फान बाऊ चाऊ ने, ठीक है, बाई बोई चाऊ ने, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके उन्नीस नंबर क्वेश्चन को। उन्नीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि पूर्ण स्वराज की मांग का प्रस्ताव कांग्रेस की किस वार्षिक अधिवेशन में पारित हुआ? तो उन्नीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, देखेंगे उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में लाहौर में जो है जब कांग्रेस का बैठक, अधिवेशन मतलब बैठक हुआ था, तो उसमें बोला गया कि भाई मुझे क्या चाहिए, पूर्ण स्वराज चाहिए, मतलब मुझे पूरा अपना देश चाहिए। ये किसको बोला गया था, अंग्रेजों को बोला गया था, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे हम लोग 20 नंबर क्वेश्चन को पूछा कि ए I T U C का प्रथम अध्यक्ष किसने आ, किसे बनाया गया। तो 20 का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा, याद रखेंगे लाला लाजपत राय यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा। देखते हैं आपके 21 नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि काली मृदा का दूसरा नाम क्या है, तो रेगुर मृदा है, बी ऑप्शन आपका सही आंसर होगा। और रेगुर मृदा यानी कि काली मृदा में सबसे अधिक कपास की खेती होती है, ये भी आप याद रखेंगे। देखते हैं बाईस नंबर क्वेश्चन। बाईस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि भारत के किस राज्य में वन का सबसे अधिक विस्तार है, तो बाईस का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो आपका सी होगा, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन है। तेईस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि किस राज्य में जो है खनिज तेल विशाल भंडार है, खनिज तेल का सबसे विशाल भंडार किस राज्य में है, तो तेईस का ए ऑप्शन असम आप जो है याद रखेंगे, असम आप असम में खनिज तेल का भंडार सबसे ज्यादा है, ये आप याद रखेंगे। तेईस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा है कि इनमें कौन उपभोक्ता उद्योग है, तो 24 का जहां पर आप सही आंसर होगा वो डी होगा, चीनी उद्योग जो है उपभोक्ता उद्योग है। उपभोक्ता उद्योग उसको कहते हैं जिसको व्यक्ति खाने के रूप में यूज करते हैं, ठीक है। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन के द्वारा जो है यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि नागपुर सड़क योजना के अंतर्गत सड़कों को कितने भागों में बांटा गया है, तो 25 का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो आपका ए होगा, याद रखेंगे चार भागों में। कितने भागों में, चार भागों में बांटा गया है, ए ऑप्शन आपका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर आपके 26 नंबर क्वेश्चन पूछा है कि किस कुशेश्वर स्थान किस जिला में स्थित है, तो कुशेश्वर स्थान दरभंगा जिला में है, ये याद रखेंगे। आखिर कुशेश्वर स्थान को हम पढ़ते क्यों हैं, तो कुशेश्वर स्थान में आपको बता दें कि शिव जी का एक फेमस जो है मंदिर है, पहली बात तो ये है। दूसरा बात है कि ये कोसी क्षेत्र में पड़ता है। कोसी क्षेत्र मतलब कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है, और ये कुशेश्वर स्थान का जो जगह है ना वो प्रत्येक साल कोसी नदी के चपेट में आता है, मतलब वहाँ के लोग बाढ़ से प्रत्येक साल क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं। तो सबसे अगर कोसी से कोई भी तबाह मच तबाही मचता है तो कुशेश्वर स्थान में मचता है, इसलिए आप याद रखते हैं कुशेश्वर स्थान को पढ़ते हैं, ये दरभंगा में है, ठीक है। चलिए यहाँ पर देखेंगे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, संजय गांधी जैविक उद्यान किस नगर में स्थित है, तो सत्ताईस का जो यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा वो डी होगा, डेट में रखेंगे पटना में। संजय गांधी जैविक उद्यान क्या है, ये चिड़ियाघर है, पटना का क्या है, चिड़ियाघर, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर आपके जो है अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि 2001 में बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी, तो यहाँ पर आपका 28 का जो सही जो है आंसर होगा वो सी होगा, देखेंगे आठ करोड़ से ज़्यादा, आठ करोड़ से ज़्यादा लोग थे, अब तो लगभग ग्यारह करोड़ हो चुके हैं, कितना, ग्यारह से ज़्यादा ही करोड़ यहाँ पर जनसंख्या हो चुका है बिहार का, ठीक है।
उनतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, उच्च आवाज प्रदर्शन के लिए हेस्योर विधि का विकास किसने किया था? तो उनतीस का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन याद रखेंगे, जो है आपका बी ऑप्शन होगा, सॉरी लेहमान ने। किसने? लेहमान यहाँ पर आपका सही जो है आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखेंगे यहाँ पर जो है आपके तीस नंबर क्वेश्चन को। तीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा कि निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? तो तीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, सीमेंट। और ये मोस्ट वीवीआई लगा लीजिए, काफी महत्वपूर्ण है और ये आ रहा आपके एग्जाम में, बस ये समझिए आप। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत में औरतों के लिए आरक्षण की व्यवस्था किस संस्था में है? तो इकतीस का यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो आपका जो है यहाँ पर आपका डी होगा, पंचायती राज संस्था में। आप देखते हैं कि मुखिया का चुनाव हो, सरपंच का हो, समिति का हो, इस सभी में बहुत सारे ऐसी जगह होते हैं जहाँ पर बोला जाता है कि भाई यहाँ पर केवल महिलाएं खड़ा होगी, तो महिलाएं को वहाँ पर जो है चुनाव में खड़ा किया जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। मैट्रिक के बाद अगर आप आईटीआई, पॉलिटेक्निक या फिर पैरामेडिकल करना चाहते हैं तो आप हमारे आईटीआई, पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल वाले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उस पर आपको बहुत ही बेहतर क्लास मिल जाएगा और वहां पर आपको पर, पर डे मेरे द्वारा जो है आईटीआई, पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल का तैयारी करवाया भी जा रहा है। अस्सी हज़ार से अधिक बच्चे वहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं, तो अस्सी हज़ार बच्चे आपसे आगे हैं। आप भी आज जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा L G R study I T I, अगर I T I का तैयारी करना है तो पॉलिटेक्निक का तो पॉलिटेक्निक, और या फिर पैरामेडिकल का करना है तो पैरामेडिकल सर्च कीजिएगा, तो वो चैनल सबसे ऊपर आ जाएगा। अस्सी हज़ार सब्सक्राइबर है उसमें, आप लोग जल उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, उस पर आपको बेहतर से बेहतर क्लास मिलेगा आपके बेहतर तैयारी के लिए। बत्तीस नंबर क्वेश्चन, लोकसभा में निर्वाचन हेतु कुल सीटों की संख्या है, तो बत्तीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, कहेंगे पाँच सौ तैंतालीस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यहाँ पर आपके तैंतीस नंबर क्वेश्चन को पूछा जाए कि निम्नलिखित में कौन भारतीय किसान यूनियन के नेता थे, तो तैंतीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे महेंद्र सिंह टिकैत जो है वो भारतीय किसान यूनियन के नेता थे। चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है कि राजनीतिक दलों की नींव सर्वप्रथम किस देश में पड़ी, यानी कि जो आप देखते हैं भाजपा, कांग्रेस, जदयू, ये लालटेन छाप, ये सब सारे के जो राजनीतिक जो पार्टी है उसका नींव किस देश में पड़ा, तो चौंतीस का ये ऑप्शन याद रखेंगे ब्रिटेन में, यानी कि इंग्लैंड में सबसे पहले राजनीतिक पार्टी का कंसेप्ट हुआ था। यहाँ पर देखेंगे हम लोग जो है पैंतीस नंबर क्वेश्चन, किसके फैसलों में व्यक्तिगत पूर्वाग्रहों की अधिकता होती है, तो पैंतीस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन से होगा, याद रखें गैर लोकतांत्रिक, ठीक है। अगर गैर लोकतांत्रिक कोई राज्य है जहाँ पर राजा का शासन है या फिर सैनिक का शासन है, तानाशाही है, तो वहाँ पर जो फैसला जो होता है वो पूर्वाग्रह होता है, मतलब वो फैसला पहले से ही प्रॉब्लम वाला रहता है। ऐसा वहाँ के लोग जो है मानते हैं कि भाई यहाँ का जो सरकार फैसला लेगा वो गलत ही लेगा जनरली। छत्तीस नंबर क्वेश्चन, भारत में सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है, तो छत्तीस का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन राष्ट्रपति करता है, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उसको पद का जो शपथ दिलाते हैं वो कौन दिलाते हैं, राष्ट्रपति। आगे बढ़ते हैं और सैंतीस नंबर क्वेश्चन देखिए, पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में किसे विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है, तो सैंतीस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा, जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त था। बट अब ये कंसेप्ट आपका बदल जाएगा क्योंकि जम्मू कश्मीर से तब राज्य का ही दर्जा छीन लिया गया है। लेकिन अभी तक आपकी किताब में यही क्वेश्चन है, बट आप ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो है देखने को नहीं मिलेगा। देखते हैं आपके अड़तीस नंबर क्वेश्चन को। अड़तीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जाए कि सूचना के अधिकार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई। तो अड़तीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, जिसके राजस्थान से, ठीक है। सूचना का अधिकार 1905 में ये लाया गया था, राजस्थान में सबसे पहले इसका शुरुआत किया गया था। बिहार के किस जिले में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है, मतलब सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय किस जिला का है? तो उनचालीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा, देखेंगे पटना का सबसे अधिक आमदनी है। नेक्स्ट चालीस नंबर क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है, ध्यान से समझिए। पूछा जा रहा है कि वैश्विकरण के मुख्य अंग कितने हैं? तो चालीस का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन चार अंग हैं, ये आप याद रखेंगे। आज के लिए इतना रखेंगे, चालीस क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अगर आप मैट्रिक के बाद आईटीआई का या पॉलिटेक्निक का या फिर पैरामेडिकल का तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे आईटीआई पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल वाले चैनल को जरूर जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल यूट्यूब पे सर्च कीजिएगा L G R study I T I polytechnic या फिर पैरामेडिकल, LGR Study search कीजिएगा तो वो चैनल सबसे ऊपर में आ जाएगा। अस्सी हज़ार बच्चे वहाँ पर पहले से जुड़ चुके हैं, तो आप लोग भी जल्दी से जल्दी उसमें जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए और सारा क्लास देखिए, और आगे भी आपको बहुत सारा क्लास वहाँ पर करवा जाएगा। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइए, और जो भी लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही दोस्तों में अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि आगे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।